ठीक है, चलिए स्टोरी ध्यान सुनना, मतलब मोटिवेटिंग है, मोटिवेटिंग है, हाँ <clears throat> कोटा वाली ही है, क्योंकि आज मैं जब इस क्लास के लिए आ रहा था ना तो बाहर थोड़ी देर धूप में खड़ा हुआ, हाँ अब धूप जो है थोड़ी थोड़ी अच्छी लगने लगी है, तो धूप में खड़ा हुआ तो मुझे एक बोलते हैं ना धूप या सर्दियां आने की एक भीनी भीनी खुशबू सी होती है, वो खुशबू आई, और वो खुशबू जब भी आप किसी चीज को स्मेल करोगे तो दिमाग में कुछ ना कुछ चीज बन जाएगी, ध्यान रखना, ठीक है, है ना। तो वो खुशबू सीधा मुझे कोटा ले गई, ठीक है। हाँ, कोटा में क्या है वहां पे, जैसा कि हमारे आपको जानते ही हैं, स्टोरी में प्लॉट समझना बहुत जरूरी है। यस, एक हुआ करता था Rama juice centre, Rama juice centre, yes, और इन्हीं दिनों की बात थी ये एंट्री, और इन्हीं दिनों की बात थी। और एक ऐसा होता था जैसे कि आपने दोपहर में लंच कर लिया एक डेढ़ बजे, फिर आप क्लास लेने चले गए शाम को, और जिस दिन मान लो क्लास नहीं है, शाम को एक ही क्लास है, तो फिर आप सेकंड क्लास में फ्री हैं, तो दोपहर के लंच और शाम के इवनिंग के खाने डिनर के बीच में भूख कभी ना कभी लग जाती है। तो यहाँ पे जाया जाता था कभी कभी, ठीक है, थोड़ा रिलैक्सिंग करने के लिए, ठीक है, और पेटीज खाने के लिए, मसाला पेटीज मिलती थी, पेटीज लो, बीच में चाकू लगाओ, ऐसे दो उसके हिस्से कर दो, थोड़ा उसमें प्याज, थोड़ी भुजिया, थोड़ा नींबू और थोड़ा चाट मसाला, पैक सॉस, ले भैया। पहले दस रुपए की पेटीज, उस टाइम में पेटीज भी इतनी दस रुपए की आती थी, वो इतना सारा आइटम डालने के बाद में वो बीस या पंद्रह रुपए की हो जाती थी। आजकल पेटीज के रेट महंगे हो गए। तो वो एक बड़ी अट्रैक्टिंग फैक्टर थी। और साथ में भाई साहब मौसमी का जूस या छोटे वाली कोल्ड ड्रिंक बोतल में आती थी कांच के, बहुत जोरदार। तो ये लेकर, और भैया ने अंदर लगा रहा था टीवी, भैया को पता था कि जनता कैसे कंट्रोल की जा सकती है, जैसे हर एक इंसान को पता होता है ना कि जनता को कैसे काबू करना है, ठीक है, है ना। <clears throat> तो उन्होंने टीवी लगा रखा छोटा सा, उसमें जनरली मैच या फिर गाने चल रहे होते थे। अगर मैच का सीजन है तो मैच चलेगा या फिर गाने चल रहे होंगे, <laughs> है ना, क्योंकि दोनों ही चीजें देखने के लिए <laughs> हाँ, जो लौंडे लपाड़े हैं वो एकदम <laughs> बेकरार रहते हैं, मतलब दोनों ही केसेस में। तो वो मैच चल रहा था, तो हम लोग सभी बैठे भाई, <clears throat> मैं पेटीज खा रहा था, हाँ। और अगर आप यहाँ पे रेगुलर जाते हो तो आपकी जो है थोड़ी बहुत उधारी उधारी और वो सब आप जानते हैं आपस में, ठीक है, वो मैनेजेबल होती है। तो मैं गया भैया, एक खाई पेटीज, मसाला पेटीज, और साथ में चल रही थी कोल्ड ड्रिंक, ठीक है। और सीटिंग अरेंजमेंट बोले तो ऐसे सीटिंग अरेंजमेंट भी बहुत सिंपल सा था।
यहाँ पे कुर्सी कुर्सी मतलब वो प्लास्टिक वाली चेयर्स ऐसे गोल में, ठीक है, प्लास्टिक वाली चेयर्स ऐसे लगी हुई। और यहाँ पर दीवार में ऊपर की तरफ कोने में एक टीवी चिपका हुआ, टीवी का स्टैंड आता है उसको कोने में ऊपर लगा दो ताकि वहां पर आप ज्यादा उंगली ना कर सको। रिमोट विमोट भैया के पास ही रहता था, एक चैनल चला दिया बस वो देखो। और छोटा स्टूल उस पर रख के अपना ये सब काम कर रहे थे, <clears throat> ठीक है। और साथ में चल रहा था मैच, और भी जनता बैठी थी खूब। और वहां पे भैया मारा मारी जाती है, ध्यान रखना, सीट खाली हुई तो सीट को हथियाने के लिए जनता बेकरार। तो अपने जो आइटम खरीदी थी मतलब वो मसाला पेटीज और कोल्ड ड्रिंक, वो होगी खत्म। अब मुझे वैसे भैया जानकार थे, मतलब वो ज्यादा देर तो बैठे रहो कोई दिक्कत नहीं है, बट वो मतलब बोलते ना आपकी ईगो को हर्ट करने वाला क्वेश्चन पूछ ही लेते थे। आपको पंद्रह बीस मिनट होगी, आपने जो ऑर्डर किया था वो खा लिया, अब उसको पता है कि ये फ्री में बैठा है और आपकी सीट बाहर वेट कर रही है, कोई ना कोई तो आके बैठेगा, वो कुछ खाएगा। तो वो जो रामा भैया है वो पूछ ही लेते थे और कुछ ला के दूं क्या? अब उसने बोला कि और कुछ ला के दूं, मैं कहा यार अभी इच्छा हो रही है मैच देखने की, थोड़ा टाइम पास किया जाए, घर पे जाके तो फिर पढ़ाई करनी पड़ेगी। और मैंने कहा यार अब ये ऐसे बैठने नहीं देगा, बाकी भी माहौल थोड़ी ईगो बनानी मतलब थोड़े होना चाहिए ऐसे। बोले नहीं नहीं भैया, कहीं नहीं नहीं बोल दिया, वो बोले खड़े हो जाओ, चलो बाहर चलो, <laughs> दूसरे लोगों को आन दो। तो मैंने कहा हाँ, मैंने कहा ऑर्डर रिपीट कर दो, एक पेटीज और एक कोल्ड ड्रिंक और। उसने एक पेटीज और ला के दी और कोल्ड ड्रिंक मैंने वापस सामने वाले स्टूल पे रख ली। जनरली ये जो स्टूल्स होते हैं ये जनरली गंदे ही होते हैं क्योंकि इनमें सॉस वॉस लगी होती है, इस पे लोग बैठते नहीं है, तो उस पर बैठ के लोग रख के ही खाते हैं। तो मैंने इस पे कोल्ड ड्रिंक रखी और इतने में मेरी बगल वाली चेयर खाली हुई, तो बाहर से एक लड़का स्पीड में इसकी तरफ इस कुर्सी पे आके बैठने की कोशिश कर रहा था। इस प्रोसेस में क्या हुआ, उसका लगा पैर स्टूल पे, और वो जो कोल्ड ड्रिंक रखी हुई थी, मैं पेटीज खाने में भी थी, वो कोल्ड ड्रिंक रखी हुई वो गिरी नीचे, <laughs> कांच की बोतल थी वो गई टूट। हाँ, अब वो लड़का यहां आके बैठ गया, फिर मैच देख रहा, मतलब वो एक्साइटमेंट में होते हैं कई लोग, उनको पता ही नहीं क्या कर दिया। हाँ, कांच टूटा, सभी लोगों का ध्यान गया, उसका ध्यान गया कि नहीं गया, या उसको लगा होगा मेरी वजह से टूटी है, मेरी वजह से, तो उसने देखा नहीं। वो रामा भैया बोलते भैया हम बोतल तोड़ने के दस रुपए एक्स्ट्रा है। मैं कहा यार ये तो फंस के फालतू में, दस रुपए की तो कोल्ड ड्रिंक पी सकते थे। मैंने कहा मैंने नहीं तोड़ी। <laughs> बोले किसने? मैंने कहा साइड वाले ने। तो मैंने कहा भाई साहब ये जो कोल्ड ड्रिंक तोड़ी है ना इसके पैसे दे देना। वो बोला मैंने नहीं तोड़ी, बड़ी शराफत से। दो बार शराफत से जवाब दिया, तीसरी बार थोड़ा सा वो <clears throat> गर्म हो गया, बोले मैंने नहीं तोड़ी, काहे की तोड़ी, मैं तो अपना मैच देख रहा हूँ। मैंने कहा भाई साहब आप बाहर से भाग के आए हो ना, आपका पैर लगा इस पे। बोले पैर कहाँ लगा, कोल्ड ड्रिंक तो उस पे ऊपर रखी हुई थी। तो मैं पैर तू <laughs> जिम्नास्टिक करता हुआ थोड़ी आया, पैर तो नीचे लगा था उसके स्टूल के, ये कोल्ड ड्रिंक उससे गिरी है। तो हमारे बीच में थोड़ी सी तनातनी हो गई। हम्म।
मैंने उसको देखा पहले तो ध्यान से, मैं कहा यार क्या वेराइटी है, मतलब कई बार होता है जिस इंसान से आप उलझने लगते हो तो आप उसके बारे में थोड़ा देख लेते हो क्या वेराइटी है। मैं कहा यार ये <clears throat> मैं कहा ठीक है भैया दे देंगे, टेंशन ना लो पैसे यार, सारा मैच का मजा खराब कर दिया। ठीक है, अब ये इंसिडेंट हुआ तो वो लड़का मेरी नजरों में बैठ गया। मैं कहा यार ये तो यहाँ आएगा, अपने भी आएंगे, या तो इससे ये दस रुपए निकलवाए जाए या फिर हिसाब बराबर के लिए एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल इसकी भी फोड़ दी जाए किसी दिन। अब भाई साहब मैंने उसका पैटर्न नोट किया, <laughs> वो कोल्ड ड्रिंक पीता ही नहीं, वो पीता था शेक या जूस जो कि डिस्पोजल में मिलते हैं। मैं कहा ये कैसे फूटेंगे, मैं कोई बात नहीं, कोनी वोनी मार के यही किसी दिन गिरवा देंगे, टेंशन ना लो। ऐसी प्लानिंग चल रही। ठीक है, सारे लोग चले गए, मैं वहां पे था, मतलब मैच वैच खत्म हुआ, गए। फिर रामा भैया से मेरी बात हुई, मैं कहा यार ये कौन था ये, है नमूना टाइप का आदमी। बोले कि नहीं ठीक है, बढ़िया लड़का है। मैं कहा बढ़िया का इसने कोल्ड ड्रिंक की बोतल तोड़ दी मेरी और पैसे दिए नहीं, पैसे मुझे देने पड़ रहे हैं। बोले नहीं नहीं बढ़िया है। अब उनके बढ़िया का डेफिनेशन मुझे उस टाइम पे नहीं समझ में आया। फिर एक दो बार और भेंट हुई, मैं अपनी प्लानिंग में था, गिराए विराए जाए, बट अंदर ही कहीं ना कहीं अपने को भी लगता है ये सब गलत काम है यार, उससे अनजाने में टूटी होगी, अब तू जानबूझ के तोड़ेगा तो ठीक नहीं है। फिर वो बात आई गई हुई। अब भैया एक दिन वो वापस से मेरे बगल में बैठा, हम फिर मैच देख रहे। सर आप बहुत मैच देखते थे, <laughs> लगता है इसी वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। समझ नहीं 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 मतलब ये क्या रेगुलर इंसिडेंट्स है ना कई दिनों के। तो उससे मेरी बात होनी स्टार्ट हुई है, उसने पहले बात छेड़ी, बोले कौन सी कोचिंग में हो? मैंने अपनी कोचिंग का नाम बताया। मैंने कहा तुम कौन सी में? उसने दूसरे वाली का बताया। <clears throat> दो कोचिंग के नाम सुनते ही बीच में राइवलरी की दीवार आ जाती है ना। बोले ओ भाई, मैं कहा पहले ही अपना तो पंगा चल रहा है, अपोजिट कोचिंग से हो रहा है, अब तो भैया <laughs> माथे पे मैं सोचा काला पट्टा बांध ही लूं। <laughs> फिर बात चलती गई चलती गई, और जनरली कोटा में जब डिस्कशंस होते हैं तो पढ़ाई, सिलेबस और आपके नंबर कितने आ रहे हैं, कौन से बैच में हो। वहां पे आइडेंटिफिकेशन सिंबल ये नहीं है कि आपके पिताजी कितना कमाते हैं, आपके पिताजी के पास कौन सी कंपनी की कार है, वो सब कुछ नहीं। वहां पे इंसान की औकात सिर्फ पता चल जाती है एक ही चीज से, जिस भी कोचिंग में पढ़ रहा हो, क्योंकि उस टाइम पे तो नंबर सेम होते थे। जो अपने बैच के आगे वन बोले और ए बी सी डी वाली लाइन में से ए वाला बोल दे, पी क्यू आर एस वाले में से पी बोल दे और एक्स वाई जेड में से एक्स बोल दे, सब कैलकुलेशन हो जाता क्योंकि सभी टाइप के बैचेस सेम चलते थे। तो बैच का डिस्कशन हुआ, मेरे से पूछा कौन से बैच में हो? मैंने कहा मैं यार <clears throat> पी सेवन में हूँ। बोले अच्छा। मैं कहा तुम किस में हो? अब वो जो सामने वाली कोचिंग थी उसमें उल्टा था। हमारे यहाँ ऐसा होता था कि ग्यारहवीं वालों को पी क्यू आर एस और बारहवीं वालों को ए बी सी डी के नाम के बैच मिलते थे। उनके अपोजिट था, क्योंकि सेम रखो तो वही होता ना, हमारा पैटर्न कॉपी कर लिया, उन्होंने उल्टा कर दिया। उनके वहां पर ए बी सी डी इलेवेंथ को और P Q R S twelfth को बोलते थे। उसने बोला मैं ए टू में हूँ। <laughs> मैंने अपना थर्टी माइक्रो सेकंड लिए, मैं ए टू <laughs> मैं तो दिखता तो एकदम स्वीटू टाइप से, तू ए टू में, मैं मन ही मन सोच रहा उसको नहीं बोला। मैं बोला यार ए टू में पक्का? <laughs> बोला हाँ। तो मुझे ये समझ में आ गया भैया ये अपने से ऊपर है। पी सेवन मतलब पांच का डिफरेंस है, पांच बैचेस का, करीबन करीबन आप एक बैच में दो सौ बच्चे मानो तो हजार बच्चों का डिफरेंस हो गया। मगर ए टू तो बढ़िया बैच होता है। फिर अपना बोलते हैं ना स्वभाव में एकदम नरमी आ गई, अब इज्जत बढ़ गई भाई उसके लिए, उसने कोई बात नहीं मेरी बोतल का नुकसान किया था, बट इज्जत अपने आप बढ़ गई। मैं कैसे चल रही है पढ़ाई? बोले बढ़िया चल रही है, क्योंकि जब आप किसी ज्यादा इंटेलिजेंट बच्चे से बात करते हो तो वो लिमिटेड जवाब देते हैं। मैं कह रही तो टू द पॉइंट जवाब दे रहा है, इससे कैसे बातें उगलाई जाए। वही तुम्हारे वाला सेम, सबका सेम रहता है, टाइम टेबल क्या है, कहाँ से पढ़ता है, कौन से फॉर्मूले रिवाइज करता है, ये ड्यूरिंग द प्रिपरेशन ये थॉट्स आते रहते हैं। तो मैं कह इसके सवाल के जवाब तो इसके पास होंगे, पता करते हैं इससे। तो वो टू द पॉइंट, मैं कौन सा बैच है? ए टू। और कितने घंटे पढ़ते हो? पढ़, पढ़ लेते हैं। मैं कैसी चल रही है पढ़ाई? बढ़िया चल रही है। मैं कहा यार ये तो आगे जवाब दे ही नहीं रहा, एक्सप्लेनेशन मांग रहा हूं मैं तो पूरी डिटेल्ड वीडियो मांग रहा हूँ, ये वन वर्ड में खत्म कर रहा है। फिर मैंने दूसरा चाल फेंका, मैं कहा यार जूस वूस पिएगा क्या? बोलेगा नहीं जूस तो पी लिया। मैं कहा यार ये भी समस्या है, ये जूस भी नहीं पी रहा है ना। फिर मैंने कहा चलो ठीक है कल मिलते हैं, कल मिलते हैं भैया। ऐसे करते करते संडे आया, ठीक है। संडे को जनरली दो ही काम होते थे, पेपर दे के आकर, पेपर होता था मोस्ट ऑफ द केसेस में, पेपर दे के आकर या तो सो जाओ या कोटा भ्रमण पे निकल जाओ। पेपर बहुत ही अच्छा हुआ तो कोई दो साल में एक बार मूवी का प्लान बन जाए, या फिर सर कम्युनिटी पार्क में जो होता है ना पब्लिक पार्क, उसमें क्रिकेट खेलने जाओ। तो हम लोग क्रिकेट खेलने जा रहे थे भैया संडे वाले दिन, पेपर होने के बाद में। तो वहां देखा तो वो भी वहां खड़ा। मैं कहा यार ये तो ए टू वाला लड़का है और ये क्रिकेट भी खेलता है। मैं कहा अब इसकी कहानी जाननी पड़ेगी। तो फिर उससे क्रिकेट के बहाने बातें बातें स्टार्ट हुई, फिर थोड़ी बहुत और डिटेल में मतलब समझे ना दोस्ती वोस्ती हो ही गई। तो उससे फाइनली जब मैं जानने मतलब समझ में आ रहा मेरी प्रिपरेशन में उसका बड़ा रोल रहा। जैसे वो जो बातें उसने बताई, जैसे मैं पूछता था कि भाई कितने घंटे पढ़ता है, बोले कि मैं टाइम मिलते ही जो भी मेरा काम है आज का वो निपटाता हूं पहले। तो मैंने कहा यार तू तो टॉपर मटेरियल है, हम तो थोड़े एवरेज हैं, तो तू भी ये खेल वेल में इंक्लूडेड है। बोले कोई दिक्कत नहीं है, काम अगर समय पे करो और पेपर वेपर दे रहे हो आप, उसके बाद में इनफ टाइम बच जाता है। मैं कहा टाइम बच जाता है, जो काम रखा हुआ है वो तो लगता है दो जन्मों का है, <laughs> बच कहां से जाता है? बोले वो इस वजह से क्योंकि तुम ढंग से नहीं कर रहे हो। मैं कहा फिर ये कैसे तूने, मैंने कहा पक्का तूने पहले कभी कोचिंग वोचिंग ली होगी दसवीं में आठवीं में। मैं कहा बच्चे आजकल शुरू से स्टार्ट कर रहे हैं। बोले नहीं, बोले मैं तो गांव से आया हूँ। अच्छा, फिर भैया एक दिन नोट्स वोट्स की बातें चलने लगी। मैं कहा यार नोट्स दिखा दे अपने, बैग वैग जनरली साथ में रहते थे, नोट्स दिखाए, नोट्स दिखाए तो उसने नोट्स भी भैया रफ हैंड से बनाए हुए सारे के सारे नोट्स, सारे के सारे नोट्स जो है वो रफ हैंड से, मतलब ऐसी लैंग्वेज में लिखा जिससे उसको समझ में आए। और मैंने भैया अपने मन, मैंने उसके नोट्स, उसने मुझसे नहीं बोला कि नोट्स दिखा, मैंने बनाए हुए सजा सजा के, सिर्फ मैथ्स के, फिजिक्स के ठीक ठाक, केमिस्ट्री के तो भूल ही जाओ। तब मुझे समझ में आया कि मैं कहा अपना जो घंटा है या फिर मतलब पूरे दिन का वक्त जो है वो मैक्सिमम जा रहा है नोट्स बनाने में, सजा के लिखना और टीचर जो बता रहा है, और मैं कहा इस इंसान का जा रहा है समझने में, ठीक है। तो एक वो चेंज मुझे तुरंत समझ में आ गया कि उसी लैंग्वेज में लिखो ना जितना आपको समझना है, किसी और को थोड़ी ना दिखाकर बेचने है अपने को। एक हुआ। दूसरा, ये जो मैं आपको बोलता हूँ ना कि आप एनालिसिस के चार्ट बनाइए, लिस्ट बनाइए, ये करिए, हर एक पेपर का एक, मतलब हर एक टेस्ट का आपके पास एक होना चाहिए। उसने एक फाइल बना रखी थी ऐसी, प्लास्टिक के वो जो आते हैं ना बटन वाले लिफाफे, है ना, उसके अंदर डाल के, तो उसने एक वो फाइल बना रखी थी, उसमें उसका जैसा भी पेपर हुआ वो सारी बातें लिखता था कि इस टेस्ट में मेरे, मतलब वो, क्योंकि वो पेपर भी खुद को ही पढ़ना है, किसी को दिखाना तो है नहीं, है ना। और वो मुझे कैसे दिखा, क्योंकि मैं एक बार उसके रूम पे गया था तो उसने वो टेबल पे ही रखा हुआ था, तो मैंने देख लिया कि उस पर क्या लिखा हुआ है, उस पर भी वो लिखा हुआ था सारी एनालिसिस कि हाँ पूरी एकदम अपनी भाषा में। जब भी तो मैं बार बार बोलता हूँ अपनी भाषा यूज कीजिए कि इस टेस्ट में मैंने मैथ्स में तीन सवाल गलत किए, मुझसे नहीं सॉल्व गलत होने चाहिए, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ। फिजिक्स मेरी इस बार टेस्ट में बहुत अच्छी गई, हाँ, और केमिस्ट्री में मेरी थोड़ी रिवीजन कम थी तो मुझे केमिस्ट्री में रिवीजन बढ़ानी है। ऐसे करके उसने हर एक पॉइंट, और लास्ट में जो मैं बोलता हूं कि एड्रेस लिखो, उसने ये भी लिखा होता है इस सवाल, मतलब इस, इस टेस्ट के फिजिक्स वाले सेक्शन से ये तीन सवाल, मैथ वाले से ये चार, केमिस्ट्री वाले से ये दो, ये मुझे फिर से एक बार देखने हैं क्योंकि ये अच्छे सवाल है भाई साहब। तो एक समझ में आया कि ऑर्गेनाइज पढ़ाई क्या होती है। ऐसा नहीं कि आप पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, आपको इस तरीके से पढ़ना है कि दोबारा मुड़ के देखो तो तुम्हें वहां पे चीजें रखी हुई मिले। ऐसा नहीं है कि बिखेरते हुए पढ़ते तो जा रहे हैं हम सभी लोग, बट हमें यही नहीं पता कि सर हमारी की हुई काम है कहाँ। सॉल्व कर लिए सवाल, बट दोबारा सॉल्यूशन ढूंढने गए मिल ही नहीं रहे, ठीक है, है ना। बहुत अच्छे से उसे बातें बातें होने लगी। उसकी प्रिपरेशन टाइम मतलब ऐसा एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करते थे, बट यस बहुत कुछ सीखने को मिला, ठीक है। और पेपर वेपर भी हुए। फिर वो ट्वेल्थ में किसी और एरिया में शिफ्ट हो गया था, इलेवेंथ की बातें हैं ये। ट्वेल्थ में उसने पीजी कहीं और ले लिया तो वो एक बॉन्ड जो है वो टूट गया। बड़ा उसकी जो सिखाई हुई बातें थी या सीखी, उसको देखकर सीखी ना, उसको तो मैंने कभी नहीं बताया कि मैंने तेरी ये चीज कॉपी कर ली। अच्छी चीज जहां से मिले तुरंत कॉपी कर लो। उसको देखकर जो चीजें सीखी वो मैंने अपने पास रख ली। फिर बारहवीं में उन्हीं चीजों को फॉलो किया, अच्छा लगा, समझ में आया? तो इसलिए जहां पर भी आपको बढ़िया चीजें मिले, तुरंत अडॉप्ट कर लीजिए। और वो जो अच्छी चीजें हैं उनको अपने पास रखिए और उनको फॉलो कीजिए पूरे साल। ऐसा नहीं है कि एक टेस्ट का एनालिसिस हुआ, दो दिन किया, दो टेस्ट का एनालिसिस किया, तीसरे में बोले सर टाइम वेस्ट है, कौन करे। नहीं जी, करिए। लंबे टाइम तक कोई काम करेगा तब आपको फायदा मिलेगा। आप अगर पांच मिनट के लिए काम कर रहे हो, फिर देख रहे हो कि दसवें मिनट में रिजल्ट आया कि नहीं, तो ऐसा तो कभी नहीं होने वाला। समझे कि नहीं समझे? और मैक्सिमम लोगों की जब आप प्रिपरेशन देखोगे तो सबने अपना एक रास्ता बनाया है। किसी का रास्ता किसी दूसरे से इंस्पायर्ड हो सकता है कि जैसे मैंने बोला कि मैंने उसकी एनालिसिस देखी, हाँ तो एनालिसिस वाला फैक्टर जरूर कॉपी किया, बट उस एनालिसिस में मैं अपने ढंग से लिखता था। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? हाँ, उससे एक चीज समझ में आ गई कि नोट्स पे ज्यादा टाइम नहीं इन्वेस्ट करना है, काम काम की बातें और उतनी ही स्टाइल में लिखनी जितनी स्टाइल में हमसे पढ़ी जाए, वहां से टाइम बचाया। टेस्ट के बाद में एंजॉयमेंट भी जरूरी है, वहां से समझा। ऐसी कुछ बातें अडॉप्ट कीजिए जहां से अच्छाई मिलती जाए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? आए ना? यही तो प्रिपरेशन है, यही तो हमारी लर्निंग की कहानी है। और क्या है मतलब, और तुम क्या सोच रहे हो कि सब लोग एक तरीके से ही मेहनत करेंगे और सभी सेलेक्ट हो जाएंगे? ऐसा थोड़ी होता है। सब अलग अलग ढंग से मेहनत कर रहे हैं, जिसको जो अच्छा लगे वो वहां से अडॉप्ट करो, उसको फॉलो करो, चेंज मत करो बार बार। और कहीं भी ये सब चीजें ढूंढने मत जाओ, और ढूंढ भी लिए, एक बार ढूंढ ली ना भाई, मिल गई, किसी ने कुछ बताया, आप उसको फॉलो कीजिए प्लीज, है ना। और रिवीजन टाइम पे जैसे हमारे पीजी में एक लड़का रहता था, ठीक है, शशांक नाम था उसका, कोचिंग से घर पहुंचे, एक डेढ़ घंटे बाद में खाना खाने जाते थे, वो एक डेढ़ घंटे में रिवीजन कर रहा है, कौन सा, तुरंत जो पढ़ा के आए, और रात को सोने से पहले पुराना रिवाइज कर रहा है। ये एक आदत बना रखी है, ये उससे सीखा। ये जो छोटी छोटी आदतें हैं यही तो आपको डेली बेसिस पर, समझ में आया? एक ग्राफ बनाया जाता है ना, जैसे कि मतलब कल परसों ही देख रहा था मैं कि हाँ, कि मोटिवेशन वाली जो चीज है ना वो आपको ऐसे ऑसिलेट करवा देगी। ये होता है सर ऐसे, ठीक है, मतलब ये ग्राफ रहता है जो लोग मोटिवेटेड है, डिसमोटिव मतलब नॉन मोटिवेटेड है, ऊपर नीचे। बट जो लोग डिसिप्लिन्ड है, जो अपने काम को फॉलो कर रहे हैं रेगुलर बेसिस पे जो पढ़ाई कर रहे हैं, और कहीं ना कहीं फैक्टर्स को त्यागना ही पड़ेगा, ठीक है। और अब वो वक्त आ गया है कि इसके बाद में अगर आप सोचोगे भी इस, मतलब हंड्रेड परसेंट सर मैं अब तैयार हूं देने के लिए, तो वक्त बहुत ज्यादा निकल जाएगा। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? तुम बोलोगे कि सर इतना टाइम बचा ही नहीं अब, तो अभी टाइम है, पिक योर पेस, ठीक है, हाँ है ना, P Y P, pick your pace और लग जाइए लाइन में प्लीज। और बिल्कुल एक परसेंट भी डाउट मत कीजिए कि इस लाइन में आगे हमसे कम से कम सर पचास हजार लोग खड़े हैं या पांच लाख लोग खड़े हैं, कोई बात नहीं, क्योंकि अभी आप लाइन में एंटर तो हो, उसके बाद में लोग अपने आप पीछे होते जाएंगे। समझ में आया? कब कब धुन सवार हो जाए किसको और कब किसकी धुन उतर जाए कुछ पता नहीं चलता। कंपटीशन का गेम है, बहुत सारे लोग अलग अलग जगह से प्रिपरेशन कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों की इंटेंसिटी कम ज्यादा भी हो रही है, बट आप अपनी फुल इंटेंसिटी से लग जाइए प्लीज, ठीक है। और जब हम किसी चीज को अधूरे में स्टार्ट करते हैं तो ब्लर विजन के साथ ही करते हैं, कोई क्लियर पिक्चर थोड़ी कौन सा चैप्टर पढ़ू कौन सा नहीं। पढ़ाई स्टार्ट कीजिए, अभी जो चल रहा है उसी पे लग जाइए, है ना, अभी जो चल रहा है उसी से ही। जब आप एक बार पढ़ने लग जाओगे तो एक क्लियर पिक्चर मिल जाएगी, हाँ यार मेरा पुराना वो रह रहा है उसको भी निपटाना है, आगे ये आएगा इसको भी निपटाना है। बट अभी है कि आपको पढ़ना है, अपने आवर्स को मैक्सिमाइज करना है। I hope मेरी बात समझ में आती है। और सक्सेस स्टोरी जब आप किसी की सुनते हो तो ऐसा नहीं होता है कि हाँ भाई उसके पहले ही टेस्ट में 500 नंबर, मतलब 500 तो मैं नीट वालों के हिसाब से बोल दिया, उसके पहले ही टेस्ट में 300 में से 250 नंबर, फिर 275, 280, ऐसा कुछ नहीं है। वो जो अगर कहानियां वैसी मार्केट में फ्लोट कर भी रही हैं तो वो हजार में से एक वाली है, आप उस गलत आदमी से कहानी पूछ रहे हो। बाकी जनरल जो देखोगे ना, पहले में सर 80 नंबर, फिर दूसरे में 150, फिर अगले में 120, ये अप डाउन चलता रहेगा, समझ में आया? तो नंबरों के बेसिस पे आप पढ़ाई कर रहे हो छोड़ रहे हो वो गलत है, करते रहो, रिजल्ट आएगा, समझ में आया? मेहनत करता जा, फल मिलेगा, आज नहीं तो कल मिलेगा, 100%। और फाइनली मैं तो एक ही बात जानता हूं, जितने लोग, जितने लोग पेपर दे के आ जाते हैं ना, एक सेल्फ रियलाइजेशन वाले चीज से गुजर के आते हैं। अगर नंबर अच्छे आए तो उनके चेहरे पे वो मेहनत वाली चमक होती है, अगर नंबर किसी वजह से थोड़े बहुत कम आए तो उन पे वो भी गिल्ट होता है कि हाँ यार सर अगर मैं पढ़ाई करता या करती तो ये जो नंबर मेरे कटे हैं या जो मेरी रैंक थोड़ी पीछे आई है इसको भी मैं बराबर लाके छोड़ देता या छोड़ देती। ये बात वो खुद अपने मुंह से बोल रहे होते हैं, हम उनको नहीं कुछ बोलते। तो ऐसे समझो कि आप अभी उस फेज में हो जहां पे आप अपने नंबर्स को कंट्रोल कर सकते हो। पेपर होने के बाद में, रिजल्ट आने के बाद में कहां कंट्रोल कर पाओगे, समझे? तो प्लीज पढ़ाई कीजिए मन लगाकर, और ज्यादा इसमें सोचने वाली कुछ बात नहीं है, पढ़ने बैठ जाओ बस, काम खत्म, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच। तो कोई कहानी मैंने ऐसा नहीं सुनाई, मैंने एक किस्सा सुनाया है जो कि हमें कहीं ना कहीं इंस्पायर कर जाता है, ठीक है। तो प्लीज स्टे इंस्पायर्ड, पढ़ते रहिए। Bye bye, thank you so much, love you all. कल मुलाकात होगी।